गुद मानिंग इस्टूरेंट्स टूडे आई विल टीच वाइस स्टोरी कहानी इसका नाम है क्लेवर हेयर एंड दा लॉइन चतोर खरगोश का वच्छा और शेर वन्स देयर लिव्ड लॉइन इन फॉरेस्ट एक बार एक जंगल में एक लॉइन हैता था यूज टू किल एनिमास टेली वे रोज जो है जानवरों को मारता था दिस वरीड दा एनिमास इससे जो है सबी जो जानवर थे वो चिंते दुए that they all would soon be killed की वे सब जल्दी ही मारे जाएंगे they held a meeting as to how to avoid being decimated तो उन लोगों ने एक meeting रखी कि इस चीज से कैसे बचा जाए इस decimated से कैसे बचा जाए in the meeting और meeting में it was decided to send one animal daily to the loin at a fixed time तो उन्होंने इनिश्य किया कि एक समय में loin के लिए एक जानवर रोज महाँ पर बेज दिया जाएगा one day it was the turn of a hair एक दिन जब जो है hair की बारी आया यानि च्खर्वों से बच्छे की बारी आई he deliberately got late in reaching the loin तो वो जो है जानवूज कर loin के पास देरी से पहुचा the loin was very angry इसकी वज़े से जो शेर था वो बहुत गुस्सा हुआ being hungry को क्यों से भूख लग रही थी and the hairs late coming और जो hair था वो बहुत देरी से आया he packed to and fro and asked the hair उसने अपने आपको इदर उदर वो paste कर रहा था चल रहा था और hair से पुछा what made him late क्यों देरी से क्यों आय हो the hair told the loin hair ने loin से कहा that there was another loin की वहाँ पर एक दूसरा शेर भी था he told him to get ready उसने वो बताने के तैयार हुआ and he would eat him और उसने कहा कि वो मुझे खा लेगा the hair told the second loin second loin के बारे में बताया that he was to go to the first loin first he was to go to first loin first कि वो जो है पहले वाले जैसा ही दिख रहा था the hair told the first loin the hair यानि खरगोश ने first loin के बारे से कहा that due to that he got late जिसकी वज़े से वो लेट हो गया the loin asked the hair loin ने hair से कहा to take him to the second loin where he lived कि वो उसको दूसरे शेर के पास ले जाए जहाँ वो रहता है the hair took him to a well जो खरगोश था वो उसको एक कुए के पास ले गया and told the loin और loin से कहा that the second loin lived in the well कि जो दूसरा शेर है वो इस कुए में रहता था the first loin was saw his reflection पहले शेर ने अपनी जो छाया थी reflection मतला छाया shadow onto the water पानी में देखी off the wall कुए के पानी में देखी and रॉयर और दाहाडा his रॉयर री साउंडेड उसकी जो दाहाड थी कुए के पानी में फिर से बापस आती है तो फिर से बापस आई and it made the loin understand the loin intending to kill the loin loin जो है उस दूसरे शेर को मानने की इच्छा से इरादे से the well jumped into his death तो वो कुए में कूद गया और उसकी मत्य हो गई the clever hair saved all the animals from death clever उस चतुर खर्भोश के बच्चे ने अपने आपको और सभी बी जानवरों को म्रत्य उसे मचा लिया इस तरह से उसने ये अपनी cleverness दिखाई कि जूटी कहानी रच कर और उस loin को ही कुए में धकेल दिया यनि खुद ही मर गया तो ये चत्राई थी कि कि सरीके से अपनी जान बचाई जाए मुसीबत में और अपने साथ अपने दूसरे शाथियों की भी जान बचाई तो इसको आप लिखना कॉपी पर और याद भी करना मैं एक भार गी कर दियुच अपनी फर्या है। लएक शाफ खरीथ कि अ बचाई दूसरे घ्राई लोपिती विरेख गूत Надоई लाया विर्यास लें लेकiroड़ और टेडिशंDER लेखायां लोपिती उनमी हुंठाइ कुल के लेट kayसंई अन्हरोब लोकर हम संदो हैं लेखाया हुआ लेखाया हिढ लेखाया हिए he told him to go get ready and he would eat him the hare Theodle the second loan that he was to go to the first loin first the hair told the first line that the two that he got laid the line as the hire to take him to the second line where he lived the hair took him to live and जोह अई, लोटा लेनुओ लगूान ताकले से कुछ tú logrा लोटन।ाबू मैं लेय। जोटावी लेष्ट लूवर, जोह बर भीडू करू अरn के अनंहेद।। ये लोटन्यू uhट कर्व लोटन। लेक सकटूर लेय।, जोट्ims ले Ready लेदcken। Okay? Thank you.